तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज India vs Qatar का मुकाबला है और भाई आप भी एक्साइटेड होंगे, हम तो एक्साइटेड हैं ही। आ, हुआ ये कि कल Coach Igor Stimac आए प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए गुरप्रीत सिंह संधू के साथ में और बहुत सारी बातें डिस्कस करी गई। तो आ, पहले जब उनसे पूछा गया कि क्या लग रहा है आपको, क्या नर्व्स हैं, तो Coach Igor stimac ने कहा कि भाई हमारी टीम काफ़ी पॉजिटिव है और प्रैक्टिकल भी दिखे वो। उन्होंने बोला कि भाई देखिए हमारा कुवैत के सामने मुकाबला काफ़ी डिफिकल्ट और काफ़ी इंपॉर्टेंट था जो कि हमने जीता, लेकिन अपने टीम को बोल के आए हैं कि जो कुवैत में हुआ उसे भूल जाएं क्योंकि Qatar काफ़ी अच्छी टीम है और इसके खिलाफ जीतने के लिए हमको सब चीज़ें भूल के ग्राउंड पे आना पड़ेगा, इंक्लूडिंग नर्वसनेस। तो दूसरा क्वेश्चन जब पूछा गया उनसे कि भाई देखिए 2019 में भी हमने ड्रॉ किया था लेकिन उसके बाद में कंसिस्टेंसी नहीं आ पाई थी, तो Coach Igor stimac ने कहा भाई 2019 की टीम अलग थी, उस टाइम बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर चोटिल थे, लेकिन आज की टीम काफी अच्छी टीम है, काफी आ, सभी प्लेयर्स को अपने रोल्स पता है, सभी और फिट भी हैं क्योंकि आईएसएल खेल के आ रहे हैं तो बिल्कुल वो फिट दिख रहे हैं, पूरा 90 मिनट बहुत ही अग्रेसिव और बहुत ही अच्छा गेम खेल रहे हैं। तो Coach Igor stimac काफी पॉजिटिव दिखे हैं इस मामले में। फिर उसके बाद में संधू Coach Igor stimac से ही पूछा गया एक्चुअली कि प्लेयर्स कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, क्या माहौल है, तो संधू ने इन बिटवीन कहा कि भाई देखिए टीम्स में टीम में माहौल काफी कॉम्पिटिटिव है और सभी प्लेयर्स को अपने रोल पता है और सबको पता है कि भाई यहाँ पे 25 प्लेयर हैं तो एक दूसरे को वो पुश कर रहे हैं मैच में अच्छा गेम खेलने के लिए। तो काफी पॉजिटिव बात, काफी पॉजिटिव भी लगे यहाँ पे संधू। और साथ ही साथ उन्होंने Coach Igor stimac ने इसमें कहा कि भाई देखिए इतनी बड़ी टीम में रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है सीनियर प्लेयर का, जो कि दिखता भी है। देखिए उन्होंने कहा कि भाई sunil chhetri हो गए, संधू हो गए, संदेश झिंगन हो गए, ये सीनियर प्लेयर एक्चुअली लीड करते हैं, तो काफी अच्छा इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है बड़े मुकाबलों से पहले भारतीय टीम में इन सीनियर प्लेयर का। तो साथ ही साथ उन्होंने एक्चुअली स्टार मार्क करके कहा कि भाई sunil chhetri के आने के साथ में ही भाई ये टीम काफी स्ट्रांग हो जाती है और काफी अच्छा पिवट बनता है sunil chhetri के आने से। साथ ही साथ जो है उनसे पूछा गया कि क्या लगता है आपको कि इस मुकाबले में इस मुकाबले में ग्राउंड और जो होम एडवांटेज है India क्या ले पाएगी। तो सबसे पहले Coach Igor stimac ने भाई धन्यवाद किया state government, Orissa state government का। उन्होंने कहा भाई कि जिस तरीके से भुवनेश्वर का ये ग्राउंड है, international facilities for all players, जो, जो भी बाहर से लोग आते हैं वो देखते हैं तो वो भी उनको भी काफी अच्छा लगता है एक्चुअली यहाँ पे ग्राउंड पे, और इतना अच्छा ग्राउंड देने के लिए उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट का धन्यवाद दिया। तो ये एक अच्छी बात कही Coach Igor stimac ने, दो बार धन्यवाद कहा भाई, तो एक ये अच्छी बात थी। अब करें भाई आज के मुकाबले की बात, तो क्या पॉजिटिव है भारत टीम के लिए। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा जो आज की वीडियो का टॉपिक है। तो Coach Igor stimac से पूछा गया कि क्या लगता है आपको भारत टीम क्या करेगी। Coach Igor stimac ने कहा कि we have nothing to lose, only to achieve. यही सेम पॉइंट कहा है संधू ने। तो देखिए भाई भारत टीम का माइंडसेट यहाँ से पता चलता है, उनको पता है कि यहाँ से भाई अपने के लिए सबसे पहले तो कुवैत के खिलाफ जो जीत थी वो तो हमने ले ली, लेकिन अब यहाँ पे कुछ हारने के लिए हमारे पास नहीं है, हमारे पास यहाँ पे जीतने के लिए है और Qatar इस बात को जानता है। तो तीन पॉजिटिव बातें अगर हम करें भारत के पर्सपेक्टिव में, तो सबसे पहली बात तो भाई देखिए 2019 में जब Qatar बहुत ही तगड़ा खेल रहा था, एशिया का चैंप था, उस टाइम हमने उनको ड्रॉ करवाया और उस ड्रॉ के बाद में Qatar ने भाई सभी टीमों को गंदे तरीके से हराया। तो ये सबसे पहला पॉजिटिव है। दूसरा, भाई हमारे प्लेयर्स मतलब काफी अच्छा इन बिटवीन चल रहा है, गेम चल रहा है, सब प्लेयर्स काफी इंपॉर्टेंट रोल निभा रहे हैं, जो कि निभाया भी भाई। तो ये जो प्लेयर्स हैं भाई काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर क्रिएट करते हैं भारतीय टीम के लिए, और ये सभी प्लेयर आईएसएल खेल के आ रहे हैं, फिटनेस है भाई, पूरी फिटनेस है, तो ये एक्चुअली पॉजिटिव रोल क्रिएट करेंगे भारत के मुकाबले में। और तीसरी सबसे पॉजिटिव बात भाई, तीसरी पॉजिटिव बात है भाई, मैच कहाँ हो रहा है? भारत में। कहाँ हो रहा है? भारतीय दर्शकों के बीच। तो भाई छा जाना है अपने को, बिल्कुल इतना हल्ला डालना है, इतना चीयर करना है कि Qatar भाई वहां पे ही फ्लैट हो जाए, शुरू के पांच मिनट में ही फ्लैट हो जाए। और अगर थोड़ी प्रैक्टिकल बात करें तो रियलिटी बताएं तो भाई Qatar की टीम स्ट्रांग तो है, ऐसा नहीं है स्ट्रांग नहीं है, Qatar की टीम स्ट्रांग है, लेकिन Qatar ने अपने पिछले पांच मुकाबले afghanistan का आठ एक का जीत छोड़ दें तो भाई बचे हुए चार मुकाबले दो ड्रॉ किए हैं, दो हारे हैं, और काफी Qatar के लिए भी काफी मतलब रहेगा, काफी चैलेंजिंग रहेंगी भारतीय साइड India में खेलने के लिए, तो ये एक बहुत ही बड़ा फैक्टर रहेगा। और मुझे लगता है कि Qatar भी काफी प्रेशर में रहेगा जैसा भारत रहेगा, लेकिन अगेन जैसा Coach Igor stimac ने कहा कि भाई हारने के लिए यहाँ पे कुछ नहीं है, जीतने के लिए खेलना है। तो आज देखेंगे भाई कौन जीता है। और आपको ये वीडियो कैसा लगा भाई, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और आज शाम छह बज के पैंतालीस मिनट में वॉच अलोंग के लिए जरूर जुड़ें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।